देवी पार्वती का वह स्वरूप जिसमें वह शुंभ और निशुंभ नामक राक्षसों का वध करने हेतु अपनी बाह्य स्वर्णिम त्वचा को हटा देती हैं, इसे देवी kaalratri के नाम से जाना जाता है। kaalratri देवी पार्वती का सबसे उग्र तथा भयंकर रूप है। navratri उत्सव के सप्तम दिवस के अवसर पर devi kaalratri की पूजा आराधना की जाती है। मान्यताओं के अनुसार devi kaalratri शनि ग्रह को शासित करती हैं। देवी kaalratri घोर श्याम वर्ण की हैं तथा वह गधे पर आरूढ़ रहती हैं। देवी माँ को चतुर्भुज रूप में दर्शाया गया है। उनके दाहिने हाथ अभय एवं वरद मुद्रा में है तथा वह अपने बाएं हाथों में तलवार एवं लोह का घातक अंकुश धारण करती हैं। यद्यपि devi kaalratri देवी पार्वती का सबसे उग्र रूप है, किंतु वह अपने भक्तों को अभय एवं वरद मुद्रा द्वारा आशीर्वाद प्रदान करती हैं। उग्र रूप में विद्यमान अपनी शुभ अथवा मंगलदायक शक्ति के कारण devi kaalratri को देवी शुभंकरी के नाम से भी जाना जाता है। devi kaalratri को देवी महायोगेश्वरी एवं देवी महायोगिनी के रूप में भी जाना जाता है। इनका प्रिय पुष्प रात की रानी है। devi kaalratri की देह से उत्सर्जित होने वाली शक्तिशाली ऊर्जा को ग्रहण करने हेतु navratri में devi kaalratri को गुड़ का प्रसाद अर्पित करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम पांडे आप सभी लोगों का Shakti kunj channel पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए आगे का वीडियो प्रारंभ करते हैं। kaalratri mantra. ओम देवी कालरात्रये नमः। प्रार्थना मंत्र। एक वेणी जपाकर्ण पूरा नग्ना खरास्थिता लंबोष्टि कर्णिका कर्णी तैलाभ्यक्त शरीरिणी वामपादोल्लसल्लोह लताकंटक भूषणा वर्धन मूर्धध्वजा कृष्णा कालरात्रिर्भयंकरी। स्तुति। या देवी सर्वभूतेषु मा kaalratri रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ध्यान मंत्र। कराल वंदना घोरां मुक्तकेशी चतुर्भुजां कालरात्रिं करालिंका दिव्यां विद्युतमाला विभूषितां दिव्यं लौह वज्र खड्ग वामो घोर्ध्व कराम्बुजाम अभयं वरदाम चैव दक्षिणो ध्वाघः पार्णिकां मम महामेघप्रभां श्यामां तक्षा चैव गर्दभारूढ़ा घोरदंश करालास्यां पीनोन्नतपयोधरां सुखप्रसन्नवदना स्मेरान सरोरुहाम एवं सचयन्तयेत कालरात्रिं सर्वकाम समृद्धिदाम। स्तोत्र। ह्रीं kaalratri श्रीं कराली च क्लीं कल्याणी कलावती कालमाता कलितर्भग्नि कमदीश कुपान्विता काम बीज जपानंदा काम बीज स्वरूपिणी कुमतग्नि कुलीनर्ति नाशिनी कुल कामिनी क्लीं ह्रीं श्रीं मंत्रवर्णेन कालकंटक घातिनी कृपामयी कृपाधारा कृपापारा कृपागमा।
कवच। ओम क्लीं मे हृदयं पातु पादौ श्री kalratri, ललाटे सततं पातु तुष्टग्रह निवारणी, रसनां पातु कौमारी भैरवी चक्षुषोर्भम, कटौ पृष्ठे महेशानी करुणो शंकर भामिनी, वर्जितानि तु स्थानाभि यानि च कवचेन हि तानि सर्वाणि मे देवी सततं पातु स्तंभनी। आरती। kalratri जय जय महारानी, काल के मुंह से बचाने वाली, दुष्ट संहारक नाम तुम्हारा, महाचंडी तेरा अवतारा, पृथ्वी और आकाश पे सारा, महाकाली है तेरा पसारा, खड़ग खप्पर रखने वाली, दुष्टों का लहू चखने वाली, कलकत्ता स्थान तुम्हारा, सब जगह देखूं तेरा नजारा, सभी देवता सब नर नारी, गाँव में स्तुति सभी तुम्हारी, रक्त दंता और अन्नपूर्णा, कृपा करे तो कोई भी दुख ना, ना कोई चिंता रहे ना बीमारी, ना कोई गम ना संकट भारी, उस पर कभी कष्ट ना आवे, महाकाली माँ जिसे बचावे, तू भी भक्त प्रेम से कह, kalratri माँ तेरी जय, kalratri माँ तेरी जय जय, kalratri माँ तेरी जय जय। जय माँ kalratri. उम्मीद करती हूँ दोस्तों यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के संग। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। नमस्कार।